हाई फ्रेंड्स मैं हूँ प्रिया आरुन देकर आपका प्रयाज फूर्टराप पे स्वागत है आज खास दिन है मेरे बेटे राज का जननली आज इस उडेर में आप देखेंगे दो स्विट सबसे पहले बनाएंगे स्विस रोल और उसके बाल बनाएंगे कस्टर ट्रिफर कस्टर ट्रिफर में इस्तमाल करेंगे मिनी स्विस रोल डेकोरेशन के लिए और लेयस के लिए वीडियो को पूरा देखिए, इसको लाइक, सब्सक्रेब करें, अपने फ्रेंग्स और फैमली के साथ शेयर कर दीजे, और साथ में मेरे बेटे को बहुत सरी जोई, याद ले दीजे, थानेक्स और इंजोई बोल में लेते हैं, हाप कब दूद रूम टेंपरिचर, फिर उसमें मिलाते हैं, एक टी स्पून विनेगर, और अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं, उसके बाद मिलाते हैं, टीन टेबल स्पून विफैंड ओईल, और ओईल को भी अच्छी तरह से, पिक्षर में मिक्स कर देन चन्नी में 1-4 cup पिसी हुई चिली डाल कर अच्छी तरह से चान लेना है उसके बाद चन्नी में 1-5 cup मैदा लेना है उसमें 1-5 teaspoon baking powder और 1-4 teaspoon baking soda डाल कर अच्छी तरह से चान लेना है सभी चिज़ों को अच्छी तरह से mix करके एक smooth batter बना देना है उसके बाद vanilla essence के 2 या 3 drops उसमें mix कर देना है matter को 2 समान भाग में divide कर देना है बैटर के एक भाग में half teaspoon cocoa powder डाल कर तीन से चार ड्रॉप्स रेड फूर कलर के mix कर देने अच्छी तरह से प्राइंग पैन को सब जवसे अच्छी तरह से oil से grease कर देना है चमच के सहता से white color का batter प्राइंग पैन के सेंटर में डाल कर फिर उसके उपर red color का batter चमच के सहता से डाल देना है फिर red color के उपर white color का batter डालना है इस तरह जब तक batter खतम नहीं होते दोनों फ्रेंड्स आपको इस तरह का प्रोसेस लगातर करते रहना है अब देख सकते हैं किस तरह एक zebra डिजाइन तयार हो रहे हैं और दिखने में भी बहुत खुपसुरत लग रहे हैं दोनों मेंटर खतम होने के बाद इस फ्राइंड पैन को सावदाने से उठा कर गैस पे रखना हैं अगर आप फ्राइंड पैन थिक बेस का इस्तमाल कर रहे हैं तो flame मेडियम आज पे रखनी हैं और पैनकेक को पास से दस मिल्ट तक बेक करना हैं उसी तरह अगर आपके फ्राइंड पैन का बेस पतला हो तो flame को आप लो रखे और उसको बेक करें 5-10 मिनिट यह आप देख सकते हैं फ्राइंड पैन को रखा है फ्लेम पे और उसको उपर से कवर कर दिया है 5-10 मिनिट के बाद इसको चेक करने फ्राइंड पैन थंड़ा होने के बाद पैचुला के सहता से पैन केक को इस तरह थुड़ा निकाल लेते हैं फिर उसके उपर पिसी हुई चीनी को इस तरह स्प्रेड कर देते हैं बटर पेपर या फॉइल पेपर को उसके उपर रख कर उसके बाद प्लेट रखते हैं उसके उपर और इस तरह उसको पलट लेते हैं पैन केक को कट करेंगे स्क्वेर शेप में इस तरह साइड के सारे तुकड़े पैन केक के आगे कस्टर ट्रिफल बनाते वक इस्तमाल करेंगे अब एक पतली सी लेयर वीप क्रीम की इस तरह लगा देते हैं हलके हाथ से इस तरह पैन केक को हिस्ता हिस्ता रोल करके बटर पेपर से कवर करके उसको रख देते हैं फ्रिज में एक से देड़ घंटे तक कस्टर सॉस बनाने के लिए या 500 मिलेटर दूद लिए है और डो टेबल स्पूट वैनिला कस्टर पावडर दूद में से कुछ दो चमज दूद उसमें डाल कर कस्टर पावडर को अच्छी तरसे मेक्स कर देना है और एक फाइन पैस बना देनी है फैन में दूद को गरम करने रग देते हैं उसमें मिलाते है दो टेबल स्पूण शक्कर डूद गरम होने के बाद जैसे बॉयिल हो जाता है तो उसमें जो हमने पेज बनाई है कस्टड की उसको उसमें मिला कर अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं अब यह वैनिला कस्टड सॉस तयार है लेड़ घंटे के बाद स्विश रोल को फ्रीज से निकाल देते हैं त्रिफल को एसेंबल करने के लिए इस तरह का एक बोल लेक घंटेश के अन्दर पैंकेक के तुकडे डाल दियें और फिर अभी यह कस्टर सॉस पूर थंड़ा हुआ है उसको उपर इस तरह पूरी तरह कवर कर देते हैं यह कश्टर सॉस के ऊपर लेजर के क्रीम के उपर स्विश रोल का एक स्लाइज रखकर उसके उपर फिर से कस्टर सॉस इस तरह बहर देना है और उसको सब जगह से स्प्रेड कर देना है कस्टर स्प्रेड करने के बाद पाइपिंग बैक में स्टार नुजल से जो क्रीम है उसको इस तरह सब जगह स्टार का डिजाइन बना देना है सेंटर में स्विश रोल का दूसरा स्लाइज रखकर उसको इस तरह डेकोरेट कर देना है आप इंडिविजन स्विश रोल कस्टर ट्रिफर तयार हो गए फ्रेंड्स आज खास दिन हैं इसलिए मैंने इस तरह स्विश रोल बना कर उसको अधा कट करके उसके उपर कैंडन्स लगा दिये हैं और साथ में मिली स्विश रोल के स्लाइज भी रखे साथ में एक चॉकलेट रोज दिखाई दे रहा है उसकी लिंग इस वीडियो के डिस्क्रिशन बॉक्स में है और उसके साथ मैंने जो इंडिविजन ट्रिफर बनाया उसका बोल भी प्लेट में रखा है अब यह कुछ फायर क्रैकर के चॉकलेट बनाएं इसकी लिंग आप इसके डिस्क्रिशन बॉक्स में है चेक कर सकते हैं बड़े स्पेशियल स्वीट प्लेटर टैयार हो गया यह है एक मिडियम साइज का बोल लिया है उसके अंदर जो पैनकेक के कटे हुए पीश्टे उसको इस तरह बारी बारी तुग्डों में फैला देते हैं और फिर उसके उपर जो कस्टर सॉस बनाया है वैनिला कस्टर सॉस उसका लेयर लगा देते हैं कस्टर सॉस का लेयर लगाने के बाद उसके उपर स्प्रेड कर देते हैं टोटी बोटी सब जगह से स्क्वेर साइज का बोल है इसलिए उसकी चार्व साइड पे एक स्विश रोल के स्लाइज इस तरह लगा देते हैं पिर पाइपिन बैक के सहता से विप क्रीम का एक लेयर इस तरह लगा देते है उसके बाद स्विश रोल के कुछ श्लाइज क्रीम के उपर लगा देने कस्टर सौंस से कवर करने के बाद उसके उपर तूटी फूटी इस तरह स्प्रेड कर देना है सब जगर से यहां आप देख सकते हैं पाइपिंग लैक किसा है तसे मैंने इस तरह से स्क्वेर बना दिये हैं और उस स्क्वेर में मैंने जेली के क्यूप्स रखे आप चाहे तो मेनी स्विस रोल के स्लाइज भी रखके इसको डेकोरेट कर सकते हैं इस तरह बड़े बोल में स्विस रोल वैनिला कस्टर्ड ट्रिफल एसेंबल करके छोटे बोल में भी उसी तरह एसेंबल कर सकते हैं फ्रेंड्स तेवार या खास दिन हो तो इस तरह का स्विक प्लैटर बनाए और इंज्जॉय करें फिर मिलेंगे एक नई रेसिपिक के साथ बाई